हे गाइस, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम अपनी व्लॉग सीरीज़ का पार्ट थ्री कवर कर रहे हैं और आज हम घूमेंगे गोकुल धाम, जहां पर हम कवर करेंगे Chaurasi Khamba Mandir, Brahmand Ghat, Chintamani Ghat, Chintamani mahadev और यमुना के कुछ प्रमुख घाटों को और सभी मंदिरों में घूमेंगे। इसके साथ ही हम सबकी डिटेल जानकारी भी देंगे। तो ऐसे ही डिटेल ब्लॉग्स के लिए हमारे चैनल Talk and Tour को सब्सक्राइब करें और बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। हे गाइस, आज 26 दिसंबर है और हम अपने आश्रम से निकल चुके हैं रेडी और फ्रेश होकर। अभी हम चल रहे हैं परिक्रमा मार्ग पर और यहाँ से लगभग 500 मीटर दूर हमें चौराहे तक जाना है। वहाँ से हमें मिलेगा ऑटो और वो होगा मथुरा के लिए। गाइस, मथुरा में मिलेंगे हमें ऑटो जो हमें ले जाएंगे गोकुल धाम की तरफ। मथुरा से गोकुल की दूरी जो है वो लगभग 10 से 12 किलोमीटर के आसपास पड़ती है और गोकुल धाम में ही हमारे लिए Chintamani Ghat, Brahmand घाट, रमन रेती, इसके अलावा कई सारे छोटे-छोटे मंदिर देखने को मिलते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ इस व्लॉग में। अगर आपका स्टे वृंदावन के किसी आश्रम, होटल या धर्मशाला में होता है तो आपके लिए मथुरा से ही ऑटो मिलेंगे गोकुल के लिए और आप गोकुल धाम के सारे मंदिर घूम पाएंगे। और अगर आपको कवर करना है बरसाना, गोवर्धन और नंदगांव, तो ये तीनों चीज़ें आपको एक ही बेल्ट में या एक ही रोड पर एक ही सीरीज़ में देखने को मिलेंगी। तो बेहतर होगा कि आप जो बरसाना है, गोवर्धन है और नंदगांव है, इन तीनों को एक ही दिन में देखें या कवर करें। और हमारा जो गोकुल धाम है उसके लिए अलग से दिन देना पड़ता है क्योंकि वो अलग डायरेक्शन में पड़ता है। अब चूँकि हम चार लोग थे तो हमने मथुरा से ऑटो बुक कर लिया और हमारी बुकिंग में हमारे लिए Chaurasi Khamba Mandir, Chintamani Ghat और इसके साथ साथ Brahmand ghat और Chintamani mahadev और गोकुल धाम का जो मेन मंदिर है उन सभी के दर्शन इंक्लूडेड रहे। गाइस, अभी हम जा रहे हैं Chaurasi Khamba Mandir की तरफ। जिस तरह मथुरा के द्वारिकाधीश और वृंदावन में स्थित बांके बिहारी मंदिर में जाने के लिए तंग गलियों से होकर गुजरना पड़ता है, ठीक उसी तरह इस मंदिर तक जाने का अलग भी रास्ता है।
प्रचलित मान्यताओं की माने तो कहा जाता है बलराम जी के जन्म के उपरांत देवी यशोदा यहाँ कुछ ही समय के लिए रही थी। चलिए हम पहुँच चुके हैं अपने मंदिर पर और ये है हमारे सामने वासुदेव द्वार। यूँ तो इस मंदिर को कई नामों से जाना जाता है, जैसे नंद भवन, नंद महल, मगर जो नाम सबसे अधिक प्रचलित है वो है Chaurasi Khamba Mandir. मगर इस मंदिर का नाम ये क्यों पड़ा, इस बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। तो आपको बता दें, दरअसल इस मंदिर का नाम Chaurasi Khamba इसीलिए रखा गया क्योंकि ये चौरासी खंभों पर टिका हुआ है। अगर मंदिर के आसपास रहने वाले की बात करें तो इस मंदिर से कई मान्यताएं जुड़ी हैं। एक के अनुसार भगवान श्री कृष्ण अपने माता-पिता को चार धाम की यात्रा का सुख Gokul में ही देना चाहते थे, जिसके चलते उन्होंने भगवान विश्वकर्मा से उनके घर में चौरासी खंभे लगाने को कहा। विश्वकर्मा जी ने कहा कि इन खंभों में कलयुग में कोई नहीं गिन पाएगा। ऐसा कहा जाता है, तब से ये मान्यता चली आ रही है कि जो जातक इस मंदिर के दर्शन करेगा उसे चार धाम की यात्रा का फल मिलेगा और ना ही कोई इन खंभों को गिनती कर पाएगा। जो कोई कोशिश करेगा उसकी गिनती में या तो एक खंभा कम या ज़्यादा हो जाएगा। आपको बताते चले कि मंदिर के चौरासी खंभे होने से एक पौराणिक तथ्य भी जुड़ा हुआ है, जिसके अनुसार हिंदू धर्म में चौरासी लाख वर्णों का जिक्र है, जिनसे होकर गुजरने के बाद इंसान को मनुष्य का रूप मिलता है। इसीलिए इस मंदिर में चौरासी खंभे लगाए गए हैं। मंदिर की दीवारों पर श्री कृष्ण की अनगिनत तस्वीरें और पेंटिंग्स हैं, जिन पर बचपन की कई लीलाएं चित्रित हैं।
गाइस, हम इस मंदिर में सुबह के समय खासा जल्दी आए थे। अगर आप यहाँ 10 के बाद 11, 12 या 1 बजे तक आते हैं तो आपके लिए सुबह के मुकाबले तब ज़्यादा भीड़ देखने को मिलेगी। यहाँ से अब हम जाने वाले हैं Brahmand Ghat और Chintaharan Ghat की ओर। अब हम आ चुके हैं Brahmand Ghat पर। यहाँ पर बाल कृष्ण ने गोप बालकों के साथ खेलते समय मृतिका भक्षण लीला की थी, यानी कि मिट्टी खाई थी। यशोदा मैया ने जब बलराम से इस विषय में पूछा तो बलराम ने भी कन्हैया के मिट्टी खाने के बाद का समर्थन किया था। मैया ने घटनास्थल पर पहुंचकर श्री कृष्ण से पूछा, क्या तुमने मिट्टी खाई थी? तो उन्होंने कहा, नहीं, मैंने मिट्टी नहीं खाई थी। तो यशोदा मैया ने उनका मुंह खोलने के लिए कहा। जब उन्होंने मुंह खोलकर दिखाया तो वो उनके मुख को देखकर स्तब्ध रह गईं। उन्हें अगणित ब्रह्मांड, अगणित ब्रह्मा, विष्णु, महेश तथा चराचर जगत सब कुछ कन्हैया के मुख में दिखाई दिया। यही बात को यहाँ पर मौजूद ये आचार्य आपके सामने वीडियो में सभी को बता रहे हैं। यहाँ पर आकर लोग नौका का आनंद लेते हैं, साथ ही मछलियों के लिए दाना भी डालते हैं।
घाट के किनारे ऊपर की ओर खड़े होकर यमुना जी का नज़ारा और भी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। दोस्तों, अब हम आ चुके हैं Chintaharan Ghat पर। Brahmand ghat से सटे हुए पूर्व की ओर यमुना जी का चिंताहरण घाट है। यहाँ चिंताहरण महादेव का दर्शन होता है। ब्रजवासी इनका पूजन करते हैं। कन्हैया के मुख में ब्रह्मांड दर्शन के पश्चात माँ यशोदा ने अत्यंत चिंतित होकर चिंताहरण महादेव से कृष्ण के कल्याण की प्रार्थना की थी। चिंताहरण महादेव के दर्शन करने के बाद हम चिंताहरण घाट पर पहुँचे और वहाँ पहुंचकर हमने कुछ फ़ोटोज़ और सेल्फीज़ क्लिक की। दोस्तों, अब हम आ चुके हैं गोकुल धाम के Gokul Mandir में।
यमुना जी के किनारे स्थित इस गोकुल धाम में काफ़ी सारे छोटे छोटे मंदिर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर संकरी गलियों से होते हुए हम अपने मेन मंदिर की ओर जाते हैं। यहाँ पर हाथों को धोने के बाद हम चलते हैं अपने मंदिर के अंदर, जहाँ पर हमें मिलेगा नंद किला या नंद भवन मंदिर। तो फ़िलहाल के लिए आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और ऐसे ही रेगुलर व्लॉग्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले व्लॉग में हम कवर करेंगे यहाँ के फेमस प्लेस रमन रेती के बारे में, जो यहाँ सबसे ज़्यादा फेमस है। तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा लें।